Hello friends, आप सभी का स्वागत है easykitchenhacks में। आज हम Electric Rice Cooker में soyabean rice बनाने जा रहे हैं और बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। कुछ टिप्स भी बताऊंगी जो कि Electric Rice Cooker को चलाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, कुक से वार्म पे स्विच हो जाता है, तो उसके लिए आपको क्या करना है। यहाँ पे हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप soyabean ले लिया है और इसमें नॉर्मल पानी डाल करके इसे सोक होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज और तीन छोटे साइज़ के टमाटर और तीन हरी मिर्चें। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। अब Electric Rice Cooker को हम ऑन कर लेते हैं। अब आप देखिएगा ये कुक के ऊपर स्विच नहीं हो रहा है। मैंने इसके ऊपर इसका लिड रख दिया है और अब देखिए ये कुक के ऊपर स्विच हो गया है। इस तरीके से आप कुक के ऊपर इसे स्विच कर सकते हैं। अब जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए हम इसमें डालेंगे ऑयल, वापस से लिड लगाएंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे जीरा, राई और हरी मिर्ची। इसमें मैंने चीरा लगाया है बस, तो इसे भी डाल देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए भूनेंगे ताकि मिर्ची का जो तीखापन है वो तेल में उतर जाए। तो प्याज को मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया था, फाइनली चॉप कर लेंगे और यहाँ पे प्याज को हमें ब्राउन कलर आने तक भूनना है। तब तक हम यहाँ पे soyabean को देख लेते हैं। soyabean देखिए 10 मिनट में ही अच्छे से फूल गए हैं। अब इसका जो वाटर है उसे स्क्वीज़ करके हमें निचोड़ करके निकाल देना है। और अब एक बोल में हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। वैसे ये सारी चीज़ें आप डायरेक्ट Electric Rice Cooker में भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। इस तरीके से पहले से ना करेंगे तो भी चलेगा। यहाँ पे प्याज जैसे ही हल्के से ब्राउन हो जाए हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे भी हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, यहाँ बस हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए कुछ इस तरीके का, तो बस ये रेडी है। अब यहाँ पे तीन टमाटर को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है इस तरीके से, इसे भी ऐड कर देंगे। और टमाटर को हमें दो मिनट के लिए पकाना है और इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार, ताकि टमाटर जो हमारे हैं वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। साथ ही मैं कुछ मसाले भी ऐड कर दे रही हूँ। यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया मैंने। और जो सारे मसाले मैंने एक अलग से बर्तन में soyabean में डाला है, आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पर भी ऐड कर सकते हैं, वहाँ पे नहीं डालना चाहते हैं तो। अब soyabean भी हमने इसमें डाल दिया है और टमाटर के साथ soyabean को हमें दो मिनट के लिए भूनना है और तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे चावल में आप लोग सभी लोग पूछते हैं कि चावल कितना लेना है, उसमें पानी कितना डालना है। तो आप देखिए मैंने यहाँ पे two and half cup rice ले लिया है और इसे अच्छी तरीके से पहले मैं दो तीन बार वॉश कर लूँगी, धो लूँगी।
दो तीन बार अच्छे से धोने के बाद अब मैं आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने ढाई कप चावल लिए थे तो मैं उसका दुगना मतलब छः कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। मतलब हमें डालना था साढ़े पाँच कप पानी, लेकिन मैंने आधा कप पानी एक्स्ट्रा ऐड किया है ढाई कप चावल के लिए। तो ढाई कप चावल के लिए मैंने छः कप पानी का इस्तेमाल किया है। और बीच-बीच में आपको यहाँ पे सोयाबीन को और टमाटर को भी चलाते रहना है, नहीं तो फिर ये नीचे तले से चिपक जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा मेरा सोयाबीन चिपक गया है, पर कोई बात नहीं, जब इसमें हम चावल और पानी ऐड करेंगे तो तले में जो भी चिपका होगा वो सब कुछ निकल जाएगा। तो अब यहाँ पे जो चावल और पानी की क्वांटिटी ऐड करके रखी थी इसे डालेंगे। और मेरे पास मटर भी थे तो मैं ये भी एक कप ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल ऑप्शनल है, बिना मटर के भी बना सकते हैं। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद ये कुछ इस तरीके से बॉईल होना स्टार्ट हो जाता है और इसे हमें पकाने में, कम्प्लीटली कुक होने में 20 टू 25 मिनट्स का टाइम लगता है। तो ये देखिए पूरा 20 मिनट तक पकाने के बाद यहाँ पे हमारे सोयाबीन राइस बन करके तैयार है। अब मैं Electric Rice Cooker को बंद कर दूंगी और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इस तरीके से आप सोयाबीन राइस या फिर पनीर राइस या फिर किसी भी तरीके की राइस electric cooker में आराम से बना सकते हैं। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और टोटल टाइम जो इसे बनाने में रेसिपी को कंप्लीट टाइम जो लगा है वो 35 टू 40 मिनट्स का टाइम लगा है। फ्रेंड्स, वीडियो ख़त्म करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप Electric Rice Cooker में कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सी रेसिपी Electric Rice Cooker में देखना चाहते हैं। तरीके की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।